आजादी का दिन हर एक हिंदुस्तानी के लिए सबसे बड़ा दिन। हर कोई सैनिकों को सलाम करता है, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो हिंदुस्तान को बर्बाद करने की नापाक सोच रखते हैं, लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि यूपी में बाबा का राज है। दरअसल 15 अगस्त से पहले यूपी ATS को एक बड़ी सफलता हासिल हुई है। यूपी ATS ने ओवैसी के नेता को गिरफ्तार किया है जो कि युवाओं का ब्रेन वॉश करता था। दरअसल यूपी के azamgarh जिले से गिरफ्तार आतंकी सबाउद्दीन आजमी के बारे में कई बड़े खुलासे हुए हैं। ATS की जांच में इस बात का खुलासा हुआ है कि सबाउद्दीन सीधे ISIS के संपर्क में था। सबाउद्दीन ने आरएसएस के सदस्यों को निशाना बनाने के लिए चिन्हित करने के उद्देश्य से आरएसएस के नाम से मेल आईडी बनाई थी और उसने फेसबुक अकाउंट भी बनाया था। ATS मुख्यालय पर लाकर उससे पूछताछ की जा रही है और उसके मोबाइल फोन पर लगातार जो बातचीत की गई थी उसका भी डाटा खंगालने की कोशिश की जा रही है। इसमें इस बात की पुष्टि हुई है कि सबाउद्दीन आज भी मुस्लिम युवाओं का ब्रेन वॉश करता था, यानी कि हिंदुस्तान को बर्बाद करने की कोशिश करता था। सबाउद्दीन सांसद ओवैसी की पार्टी AIMIM के सक्रिय सदस्य हैं। इस पूरे मामले पर सियासत भी तेज है। बीजेपी ने ओवैसी की पार्टी पर जोरदार हमला बोला। इस दौरान बीजेपी प्रवक्ता ने क्या कुछ कहा वो भी आप सुनिए।
उत्तर प्रदेश के azamgarh से गिरफ्तार आतंकवादी का ऑल इंडिया इस्लामिक इत्तेहादुल मुसलमीन से कनेक्शन होना कई सारे गंभीर सवाल खड़े करता है। Asaduddin Owaisi की जो ये कट्टरपंथी सोच है, जो ये बार बार विभाजनकारी राजनीति है, उसके कारण ही आज ऐसे तमाम सारे लोग, युवा जो मतिभ्रमित होकर के कट्टरपंथी विचारों से प्रभावित होकर के आतंकवाद की तरफ मुड़ रहे हैं, उसका एक जीता जागता प्रमाण है। AIMIM को अपनी राजनीति पर एक बार सोचना होगा कि क्या वो देश में आतंकवादी पैदा करेगी।
तो कहीं ना कहीं आतंकियों के हौसले बुलंद हैं, लेकिन यूपी ATS भी पूरी तरीके से सक्रिय है। हालांकि ओवैसी ने इस पूरे मामले पर अभी तक कोई भी सफाई नहीं दी है। तो कैसी लगी आपको ये खबर, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। मेरे साथ फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए News Watch India. जय हिंद।